नमस्कार, Live Jharkhand Breaking में आपका स्वागत है। रुक करते हैं दिन भर की सुर्खियों पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि कांग्रेस और झामुमो राज्य के पिछड़ेपन के लिए जिम्मेवार। चौथे चरण के तहत कल सुबह सात बजे से पंद्रह विधानसभा सीटों के लिए डाले जाएंगे वोट। रांची स्थित भारतीय प्रबंधन संस्थान आईआईएम का ग्यारहवां स्थापना दिवस समारोह आयोजित। मौसम का बदला मिजाज, रांची समेत कई जिलों में हुई बारिश और बढ़ी कनकनी। अब खबरें विस्तार से।
Jharkhand की राजधानी दुमका में पीएम ने की चुनावी सभा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि दिल्ली और रांची में इरादों वाली सरकार चाहिए, तभी राज्य के आदिवासी का विकास हो सकेगा। कांग्रेस और झारखंड मुक्ति मोर्चा के राज में आदिवासियों का विकास नहीं हो पाया। केंद्र सरकार ने झारखंड का नाम विदेशों तक पहुंचाने को लेकर मुद्रा योजना, पीएम किसान समृद्धि योजना और आयुष्मान भारत जैसे योजनाओं की शुरुआत की। दुमका में आयोजित चुनावी रैली को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि 2014 के पहले नई दिल्ली में योजना बनती थी, सरकारों की बनाई गई योजना जनता तक नहीं पहुंचती थी, क्योंकि राजनीतिक दलों नौकरशाही के बीच पैसे भ्रष्टाचार का शिकार हो जाते थे।
जेएमएम और कांग्रेस ने पिछड़ेपन का प्रतीक बनाया, उसी झारखंड को हम बदलते भारत की नई पहचान से जोड़ने का प्रयास कर रहे हैं। बीते पांच वर्षों में देश की सबसे बड़ी और करोड़ों लोगों को जीवन बदलने वाली योजनाओं की शुरुआत इसी झारखंड की धरती से हुई है। आपको याद होगा कि देश में स्वरोजगार की क्रांति लाने वाली मुद्रा योजना की शुरुआत यही दुमका से की गई थी। आज करीब 10 लाख करोड़ रुपए के लगभग 20 करोड़ ऋण बैंकों से छोटे उद्यमियों को मिल चुके हैं। झारखंड के लाखों युवाओं को, बहनों को इससे रोजगार मिला है। बैंकों से बिना गारंटी का ऋण मिला है, स्वरोजगार को बढ़ावा मिला है।
इधर यह बताते चले कि चौथे चरण के 15 सीटों के लिए 6101 बूथों पर डाले जाएंगे वोट। कल होने वाले चौथे चरण के मतदान को लेकर 6101 बूथ बनाए गए हैं। इसमें 1133 अति संवेदनशील और 3070 संवेदनशील मतदान केंद्र हैं। सभी संवेदनशील और अति संवेदनशील मतदान केंद्रों पर सशस्त्र बलों की तैनाती की गई है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी विनय चौबे ने बताया कि मतदान केंद्र को गैर नक्सल और नक्सल आधार पर बांटा गया है। नक्सल प्रभावित जिलों के पाँच सौ सड़सठ अति संवेदनशील और 405 संवेदनशील बूथ हैं। शांतिपूर्ण मतदान के लिए 16 उड़नदस्ता दल और 12 विशेष टीम गठित की गई है।
रांची स्थित भारतीय प्रबंधन संस्थान आईआईएम का आज ग्यारहवां स्थापना दिवस समारोह मनाया गया। इस मौके पर संस्थान के निदेशक doctor Shailendra Singh, Shankar group of industries के director Praveen Shankar Pandya, JC group of companies के चेयरमैन संजय सिंह और एल एंड टी के हर्षित जोशीपुरा समेत संस्थान की कई शिक्षाविद और स्टूडेंट उपस्थित थे। संस्थान के 11 साल के लंबे सफर पर आईआईएम रांची फैकल्टी और स्टूडेंट में उत्साह नजर आया। आईआईएम के फैकल्टी के एन सिंह ने खुशी जताते हुए कहा कि अगले साल संस्थान का अपना भवन होगा। 10 साल के लंबे सफर में आईआईएम रांची ने कई महत्वपूर्ण उपलब्धियां हासिल की है। इस मौके पर स्टूडेंट्स में भी उत्साह नजर आया।
अभी दस साल ये इंस्टीट्यूट पूरा कर चुका है और ग्यारहवें साल में हम लोग प्रवेश कर रहे हैं। और सबसे बड़ा जो अभी अचीवमेंट हुआ, अपार्ट फ्रॉम कि कितने लड़के यहाँ से ग्रेजुएट करके अच्छे अच्छे पोजीशन में गए हैं, अभी जो फ़िलहाल हम लोगों का जो अचीवमेंट होने जा रहा है कि अगले साल हम लोग दिसंबर तक अपने कैंपस में मूव करने जा रहे हैं। क्योंकि कैंपस नहीं होने के कारण हम लोगों को कुछ कठिनाइयाँ हुई हैं यहाँ पर, लेकिन उस कठिनाइयों को हम लोग ओवरकम करते गए हैं और लेकिन अगले साल से हम लोग अपने कैंपस में चले जाएंगे। एक बहुत बड़ी बात अभी अभी के लिए तो अभी तुरंत ये है। और लेकिन कैंपस से जो भी कठिनाई हुई है वो उतना हम लोगों को उतना डेटर नहीं कर रही है। हमारे लड़के जो अपने बराबरी के जितने कंटेम्प्रेरी आईएम्स हैं उस बेटर प्लेस होते रहे हैं और उनका परफॉर्मेंस भी जहाँ कहीं भी वो गए हैं परफॉर्मेंस उनका काफ़ी अच्छा रहा। और अपने कंटेम्प्रेरी जितने आईएम्स हैं उसमें हमारे फैकल्टी की संख्या भी ज़्यादा है, स्टूडेंट की संख्या भी ज़्यादा है, जबकि हमारे पास कैंपस की कमी है उसके बावजूद। तो हम लोगों ने इस कहा जा सकता है कि हम लोग सेटिस्फाइड हैं इसका, लेकिन फिर और ज़्यादा प्रयास करना है जिससे और अच्छे से अच्छे मुकाम पर हम रहें और अच्छा करें।
ये आज हमारा इलेवेंथ फाउंडेशन डे है। हमारा कॉलेज फिफ्टीन दिसंबर 2009 को इस्टेब्लिश हुआ था, तो आज उसी के सेलिब्रेशन में हम ये एक इवेंट ऑर्गेनाइज़ किए हैं। तो ये जो सेलिब्रेशन है ये सिर्फ इस फाउंडेशन डे का ही सेलिब्रेशन नहीं है, it's a celebration of the culture, of the togetherness, क्योंकि इट्स नोन, हमारा जो कॉलेज है it's known for its culture, कि यहाँ पे डिफरेंट कल्चर के लोग आते हैं और वो साथ में रहकर एक दूसरे की हेल्प करते हैं, एक दूसरे के, जिससे हम आगे चलकर एक दूसरे को मैनेज करते हैं। पूरे यहाँ पे कई डिफरेंट स्टूडेंट बॉडीज़ हैं जो डिफरेंट डिफरेंट एरिया सेक्टर्स को देखती हैं कॉलेज के स्मूथ रनिंग के लिए। सो ये ही है।
यहाँ पर आने के बाद बहुत कुछ सीखना मिला है। टाइम मैनेजमेंट बेसिकली बहुत बड़ी चीज़ होती है जो एमबीए स्कूल आपको सिखाता है यहाँ पर। एंड हमारी लाइफ आईआईएम रांची में बहुत घर जैसी है, सारी फैसिलिटीज़ हमें प्रोवाइडेड है। एंड आप जैसे देख सकते हैं आज हम अपना फाउंडेशन डे मना रहे हैं। So it's on a huge scale and as a student I am very proud कि मैं इस इंस्टीट्यूशन का पार्ट हूँ।
एक पर्पस क्या है हमारा, जब हम बच्चों को बुलाते हैं इंस्टीट्यूट में तो ये बताते हैं कि हमारा कॉलेज क्यों अच्छा है। दस साल की अचीवमेंट्स का हम लोग आज, आज एक लेखा जोखा यहाँ अपने ऑडिटोरियम में रख रहे हैं सबके सामने, ताकि उनको ये पता चल सके और बाकी दुनिया को ये पता चल सके कि हमारा कॉलेज एक्चुअल में बहुत ही अच्छे कॉलेजेस में आता है। One of the top colleges, twenty six rank है इसकी और इस कॉलेज का जो परफॉर्मेंस है, जो प्लेसमेंट्स है, अपने कंटेम्प्रेरी आई से काफ़ी अच्छा है। तो हम आज इनवाइट करते हैं आने वाले स्टूडेंट्स को कि वो आएँ और हमारे कॉलेज का देखें। बिना कैंपस हुए भी अगर हम इतना अचीव कर सकते हैं, that says a lot about your campus. ये कहता है कि आपका कैंपस और आपके कॉलेज और आपकी फैकल्टी और आपके डायरेक्टर सर, डायरेक्टर शैलेंद्र सिंह, ये एक्चुअली में कॉलेज को काफ़ी आगे लेके जा रहे हैं।
राजधानी रांची के मौसम में आज अचानक बदलाव देखने को मिला। दोपहर लगभग पौने दो बजे झमाझम बारिश शुरू हो गई। कुछ देर तक लगातार अच्छी बारिश के कारण कनकनी और अधिक बढ़ गई। रांची स्थित मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार राज्य के उत्तरी, पश्चिमी, दक्षिणी तथा मध्य भाग के एक दो स्थानों पर हल्के दर्जे की वर्षा होने के पहले वर्षा होने की पहले ही संभावना जता दी गई थी। मौसम विभाग के अनुसार आज हुई बारिश के कारण अगले चार दिनों तक तापमान में तीन डिग्री सेल्सियस तक की गिरावट होगी। राज्य भर में अगले तीन दिनों तक मध्यम दर्जे के कोहरे भी छाए रहेंगे।
और अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि कांग्रेस और झामुमो राज्य के पिछड़ेपन के लिए जिम्मेवार। चौथे चरण के तहत कल सुबह सात बजे से पंद्रह विधानसभा सीटों के लिए डाले जाएंगे वोट। रांची स्थित भारतीय प्रबंधन संस्थान आईआईएम का ग्यारहवां स्थापना दिवस समारोह आयोजित। मौसम का बदला मिजाज, रांची समेत कई जिलों में हुई बारिश और बढ़ी कनकनी। हम फिर मिलेंगे अगले बुलेटिन के साथ।